जेहिन स्वागत है आपके अपनी यूटिब चैनल दा कैनी नियूस पे भारत सरकार डेल मंतराले डेलवे बोड की तरप से महंगाई भत्ता को लेके आ रही है एक बहुत बड़ी खबर क्या है ये बड़ी खबर आईए जानते हैं विस्तार से जैसा कि आप जानते हैं कोविट पैंडमिक के कारण सभी सरकारी करमचारियों का तीन किस्त महंगाई भत्ता फ्रीज कर दिया गया था जनवरी 2020 से जून 2021 तक तीन किस्त यानि की डेड़ वर्स किसी करमचारी को महंगाई भत्ता नहीं मिला लेकिन जुलाई 2021 से सरकार ने महंगाई भत्ता रिलीज कर दिया और तीनों किस्त को जोड के अर्थात 17 परतिसत से बढ़ा कर 28 परतिसत कर दिया हाला कि इसका एरियर तो नहीं मिला लेकिन कारेड़त करमचारीयों को इस बढ़ते महंगाई में बहुत बढ़ी राहत मिली लेकिन जो करमचारी डिये फ्रीज पिरियेड अर्थात जनवरी 2020 से जून 2021 के पिरियेड में रिटायर हो गयें उनको काफी लौस हो रहा था कहने का मतलब यह है कि इस पिरियेड में जो भी करमचारी रिटायर हुएं चाहे वो जनवरी 2020 में रिटायर हुएं या फिर जून 2020 में रिटायर हुएं या फिर जून 2020 में रिटायर हुएं तो इन किसी भी पिरियेड में वो रिटायर हुएं तो उनका महंगाई भत्ता 17% ह उनको दिया गया और ग्रेजुएटी वगेरा का लाब भी उसी के एकॉर्डिंग मिला तो निस्चित उनको काफी लौस हुआ और इसी गंभीर मुद्दा को देखते हुए रेल मंत्राले ने ये लेटर रिलीज किया तो इससे निस्चित जो इस पिरियड में रिटायर हुए ह उनको बड़ा बेनिफिट मिलेगा अब आईए देख लेते हैं कि किनको कितना परतिसत के एकॉर्डिंग लास्ट सैलरी मिलने वाला है एक जनवरी दोहजार बीस से 30 जून दोहजार बीस के बीच जो भी करमचारी रिटायर हुए उनका 21 परतिसत बेसिक पे में महंगाई ब अब मिलेगी उसके बाद अगर हम बात करें एक जुलाई दोहजार बीस से 31 दिसंबर दोहजार बीस के बीच जो भी करमचारी रिटायर हुए उनको 24 परतिसत बेसिक पे में महंगाई बता दे होगा तथा जो करमचारी एक जनवरी 2021 से 30 जून 2021 के बीच रिटायर हुए उनक 28 परतिसत महंगाई बता दे होगा और इसी के एकॉर्डिंग उनकी ग्रेजुएटी बनेगी तो कहने का मतलब ये है कि ये इंप्लिमेंट होगा तो आपका ग्रेजुएटी रिवाइज किया जाएगा साथी साथ एरियर का भुकतान किया जाएगा पेंसन में भी आपको 23 परतिसत बढ़ोतरी के साथ आपको 31 परतिसत महंगाई भता का लाब मिलेगा हम कह सकते हैं कि नेक्स्ट मन्थ से आपके खाते में 31 परसेंट डियरेंस एलाउंस के साथ आपकी पेमेंट आने लगेगी उमीद आप ऐसा जरूर कीजिए साथ यो इस वीडियो में इतना ही व क्याल रखिये टेक किया मिलते हैं